दोस्तों, अगर आप भी BSc Nursing में अपना एडमिशन कराना चाहते हैं तो प्लीज आज इस वीडियो को कंप्लीट आप जरूर देखिएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि अगर आप लोग BSc Nursing में एडमिशन कराना चाहते हैं तो कौन-कौन से बातों को आपको 100% अपने ध्यान में रखने के बाद से एडमिशन कराना चाहिए BSc Nursing में, और उसके बाद से इंडिया में कौन-कौन से BSc Nursing के कॉलेज है सारा डिटेल्स हम आपको बताएंगे। और BSc Nursing का कोर्स कंप्लीट हो जाने के बाद से आपको कौन-कौन से पोस्ट पे जॉब मिलेगा, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से अच्छे तरीके से हम आपको बताने वाले हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियो मेरे चैनल के माध्यम से चाहिए तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, ये तो आपको जरूर पता होगा कि BSc Nursing में एडमिशन कराने के लिए कौन कौन सा प्रोसेस करना होता है। अगर आपको नहीं पता है तो इसका लिंक हम आपको नीचे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहे हैं, जाकर आप वहां से वीडियो देख लीजिएगा। राइट, अब बात सबसे इंपॉर्टेंट आती है कि BSc Nursing में एडमिशन कराने के लिए कौन-कौन से बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। सबसे पहले देखिए, अक्सर क्या होता है, बहुत से स्टूडेंट ये सोच में पड़ जाते हैं और BSc Nursing में किसी भी कॉलेज में एडमिशन करा लेते हैं और उसके बाद से क्या होता है कि उनकी लाइफ बर्बाद हो जाती है। ना वहां पे प्रैक्टिकल हुआ रहता है, ना वहां पे अच्छा प्लेसमेंट होता है। तो आपको इस बात का सबसे पहले ध्यान देना चाहिए, जहां भी आप एडमिशन करा रहे हैं, जिस भी nursing कॉलेज में अपना एडमिशन करा रहे हैं, तो वो आप उस कॉलेज को अच्छे तरीके से छानबीन कीजिए, यूट्यूब पे, गूगल पे सारा चीज अच्छे तरीके से देखने के बाद से ही उसमें आप एडमिशन कराइएगा। सबसे पहले जिस कॉलेज में अपना, आप अपना एडमिशन करा रहे हैं वो देखिए कि college nursing councilling of India से मान्यता प्राप्त उसका हुआ है या फिर नहीं हुआ है। उसके बाद वहां पे टीचिंग फैकल्टी अच्छी है या फिर नहीं है, और उसके साथ साथ प्रैक्टिकल की सुविधा है या फिर नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपका प्रैक्टिकल वहां पे होना चाहिए। प्रैक्टिकल अगर आप किए रहेंगे तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेस्ट होगा। उसके बाद आपका वहां पे कैंपस प्लेसमेंट किस तरीके से होता है, ये 4 से 5 बात अगर आप ध्यान में रखकर अपना nursing कॉलेज में एडमिशन कराएंगे तो यकीनन मानिए अच्छा आपका प्लेसमेंट भी होगा और सैलरी भी आपकी अच्छी मिलेगी। अब चलिए हम आपको बता देते हैं कि nursing College In India के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले आपका किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी जो कि लखनऊ में है, Shri Shankaracharya college of nursing Bhilai जो कि छत्तीसगढ़ में है, मद्रास मेडिकल कॉलेज जो कि आपका चेन्नई में स्थित है, Bharatiya Vidyapeeth college of nursing जो कि आपका पुणे में है, armed force medical college Maharashtra के MCH college of nursing Tamil Nadu में है, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली में है, Delhi paramedical and management institute आपका नई दिल्ली में है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आपका बनारस में है, Indira Gandhi national open university जो कि आपका दिल्ली में है, हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी जो कि आपका हिमाचल प्रदेश में है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अस्पताल स्कूल ऑफ nursing जो कि आपका नई दिल्ली में है, रुहेलखंड मेडिकल कॉलेज जो कि आपका बरेली में है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कॉलेज ऑफ nursing जो कि आपका नई दिल्ली में है, लोकमान्य तिलक मेडिकल कॉलेज ये आपका मुंबई में है, मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज ये आपका नई दिल्ली में है, Jamia Hamdard college of nursing जो कि आपका न्यू दिल्ली में है, देश भगत यूनिवर्सिटी ये पंजाब में है, मालवा कॉलेज ऑफ nursing ये पंजाब में है, Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital आपका नई दिल्ली में है, Ayush and health science university Raipur में है, छत्रपति साहू जी महाराज मेडिकल यूनिवर्सिटी आपका लखनऊ में है, institute of post graduate medical and research Kolkata में आपका ये यूनिवर्सिटी है, निम्स यूनिवर्सिटी राजस्थान में है, K N H medical college and hospital Bhagalpur Bihar में है, क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज जो कि पंजाब में स्थित है, तीर्थकार महावीर यूनिवर्सिटी जो कि आपका मुरादाबाद में है, एरा मेडिकल कॉलेज जो कि आपका लखनऊ में स्थित है। तो ये यूनिवर्सिटी है जो कि आपके इंडिया में स्थित है, तो आप यहाँ पे इजीली तरीके से अपना कोर्स bsc का कर सकते हैं, BSc Nursing का। दोस्तों हम आपको फिर से बता रहे हैं, किसी भी कॉलेज में एडमिशन करवाने से पहले उसका सारा बायोडाटा अच्छे तरीके से निकालने के बाद से ही आप उस कॉलेज में अपना एडमिशन जरूर करवाइएगा। दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि BSc Nursing का कोर्स कंप्लीट हो जाने के बाद से आप कौन-कौन से पोस्ट पे इजीली तरीके से जॉब कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप नर्स बन सकते हैं, उसके बाद से स्टाफ नर्स, सीनियर नर्स आप बन सकते हैं, पेडियाट्रिक नर्स बन सकते हैं, nursing सुपरवाइजर बन सकते हैं, nursing सुपरिटेंडेंट बन सकते हैं, पेशेंट केयर कोऑर्डिनेटर बन सकते हैं, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन बन सकते हैं, असिस्टेंट nursing सुपरिटेंडेंट बन सकते हैं। तो ये जो पोस्ट आपका है BSc Nursing कंप्लीट हो जाने के बाद से इजीली आप इस कोर्स, इस पोस्ट पे जॉब कर सकते हैं। दोस्तों आप किस पोस्ट पे जॉब करना चाहते हैं प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर जरूर से जाइएगा। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।